हेलो दोस्तों मैं हूँ तीलक और स्वागत है आप सभी का तीलक आटो हब पे तो आज आपके सामने हैं 2024 की न्यू हीरो हेट डिलक्स इसकी अगर प्राइस की बात करें तो इसकी 100 रूम कीमत है 67,968 रूपीज और अन्रोड कीमत है 82,790 रूपीज इस बाइक में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीट कितना तक जाती है, स्पेसिफिकेशन क्या है यह सारी जानकारी मैं आपको आज किस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो को लाश तक पूरा देखेगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो तीलक आटो हब को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा तो चलिए सबसे पहले सुरुवात करते हैं इसके फ्रंट से तो दोस्तों यहाँ पे आप वाईजर इसका देख सकतो ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिस के साथ आपको देखने को मिल जाता है जिसके उपर यहाँ पे आप देख सकतो थ्रीडी में आपको क्रोम के फिनिस के साथ हीरो की आपको बैजिंग दी गई है और साइड में आपको डिवर्ट टोन कलर के ग्रैफिक्स दिये गए हैं ब्लू और सिल्वर कलर के बॉल वाले यहाँ पे आपको नॉन फ्लैक्सिवल टन इंडिकेटर देखने को मिल जाता है इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप इसका साइड भी मीर देख सकतो ब्लैक कलर का आपको दिया गया है हेड्लैम सेटप की बात करें तो यहाँ पे आपको मल्टी रिफ्लैक्टर हेलोजन हेड्लैम सेटप मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के साथ कोई भी इसमें आपको पाइलेट लैंप नहीं दिया गया है नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकतो ग्लॉसिफनीस के साथ यहाँ पे उसका फ्रेंट वाला मटगाड देखने को मिल जाता है जिसके बील्ड क्वालिटी आपको काफी बढ़िया मिल जाती है दोनों और यहाँ पे आप देख सकतों कंपनी ने आपको रिफ्लैक्टर भी प्रोभाइट करा है सस्पेंशन की बात की जाए तो इसके फ्रेंट में यहाँ पे आपको मिलता है टेलिस्कोपिक वाले सस्पेंशन तो चलिए दोस्तों नेक्ष्ट अब बात करते हैं इसके टायर प्रोफाइल की तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकतो असी सौ अठारा गया यहाँ आपक को सिल्वर कलर का अलॉए देखने को मिल जाता है इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर देक सकतो अम मरें यहां पर यहाँ आप को दिये तो यहांसे पूरा princ चेक आउट कर सकते हो इस ट्रक्टर में आपको को बदलाओ देखने को नहीं मिलता है 112 kg की आपको curve rate दी गई है wheel base आपको 1235 mm के आपको देखने को मिलता है fuel tank की ओर चले तो यहाँ पर आप देख सकतो hero की आपको sticker work देखने को मिल जाती है इसके साथ साथ 3 tone color के यहाँ पर आपको graphics दिये गए blue, silver और हलका सा बीच में आपको gray color भी देखने को मिल जाता है full metal body यहाँ पर आपको दी गई है और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकतो hero के customer care का नीचे में आपको number मिल जाता है और जैसा कि यह बिल्कुल latest वाला model है तो यहाँ पर आपको E20 की sticker work दी गई है silver color finish के साथ यहाँ पर आपको fuel tank cap दिया गया है 9.6 liter की आपको capacity मिल जाती है clutch यहाँ पर आपको medium soft type का देखने को मिलता है upper deeper की switch यहाँ पर आपको turn indicator और यहाँ पर आपको horn की switch दी गई है बागे दोस्तों इस bike में आपको warrant देखने को नहीं मिलते है single piece handle bar के साथ यह bike आती है जो कि chrome के finish के साथ दिया गया है center में आप hero की badging को देख सकते हो दूसरी और यहाँ पर आपको red color का self start का switch दिया गया है console की बात करें तो यहाँ पर आपको fully analog split वाले meter console दिया गया है जिसके left side में आप आप speedometer देख सकते हो odometer दिया गया है side extent की आपको warning light देखने को मिल जाती है दूसरी और यहाँ पर आप देख सकते हो fuel gauge आपको दिया गया है बीच में आपको hero लिखा मिल जाता है gear neutral की warning देख सकते हो check engine की light दी गयी और यहाँ पर आपको main headlight की warning light मिल जाती है key point देख सकते हो दोनों और आपको turn indicator की warning दी गयी है next अगर बात करें इसके seat comfort की तो यहाँ पर आप देख सकते हो single seat के साथ यह bike आती है कुसन आपको ना जादा soft मिलता है ना जादा hard मिलता है ठीक ठाक कुसन आपको देखने को मिल जाता है 805 mm की आपको height दी गई है single piece grab handle के साथ यह bike आती है जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो silver color finish के साथ आपको दिया गया है बाकी seat call पर यहाँ पर आप देख सकते हो dual tone color के आपको graphics दिये गए silver और blue color के rear वाले suspension की बात करें तो यहाँ पर आपको two step adjustable hydraulic sock absorber वाले suspension दिये गए जिसे कि आप थोड़ा बहुत adjust भी कर सकते हो और दोस्तो रेर में tire देख सकते हो 808 आपको tubeless tire दिया गया है 18 inches का आपको silver color का alloy मिल जाता है और 130 mm की आपको drum brake देखने को मिल जाती है बाकी यहाँ से आप इसके tear की भी pattern को check out कर सकते हो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है बाकी यहाँ पर आप इसका exhaust देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको दिया गया है chrome के finish के साथ यहाँ पर आपको muffler guard देखने को मिलता है यह आपको metal body का दिया गया पीलियन का यहाँ पे आप एड़ जस्टेवल फूट्रेश्ट देख सकते हो, राउंड सेप का दिया गया है, साइड बाले पैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हो, HF Deluxe की आपको इस्टीकर वर्क देखने को मिल जाती है, कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको ग्रैफिक्स दि सकते हो, यहाँ पे आपको rider का adjustable footrest मिलता है, brake pad देख सकते हो, यह भी हैपको chrome के penis के साथ मिलता है, engine पे आपको hero की branding दी गई है, इसके साथ साथ दोस्तों यहां पे आप इस सपार्क प्लग देख सकते हो, नीचे में आपको oxygen sensor दिया गया है, toolbox पे यहाँ पे आप देख सकते ह सिंगल पीस हॉंड के साथ यह बाइक आती है और यहाँ पर इसका क्रैस गार्ट देख सकते हो बाकी एक सो पैसाट एमेम के आपको ग्राउंड क्लिरेंस मिल जाते हैं तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इस बाइक में आपको मिलता है यह इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता 8.02 PS का 8000 RPM और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता 8.05 NM का 6000 RPM अगर इसकी माइलेज की बात की जाए तो 60-65 KMPL के आसपास का आपको माइलेज मिल जाता है 90-95 के आसपास का आपको टॉप स्पीड मिल जाता है बागी दोस्तों यहां से आप इस बाइक का पूरा रेर प्रोफाइल को चेक आउट कर सकते हो कुछ इस तरह का यहां पर आपको रेर वाला प्रोफाइल दिया गया है आपको छिटल आपको नोन फ्लक्सिवल ब्लेंकर दीए गा दो सकते है तो ऐस फेकिवल जाता था तो काफी बढ़्िया यह जगाने यहाँ जगह देख सकता हो रिफ्लेक्टर दियागा और यहाँ पे उसका रेर वाला मड़गाड वी देख सकतो दूसरी और चले तो दूस से आपको चार्जेज नहीं देने पड़ेंगे सीट काउल पर डिवल टोन कलर के आपको ग्रैफिक्स दिए गया और फाइबर की यहां पर फूल चैंसेट की कवरिंग आपको देखने को मिल जाती है इस साइट से यहां पर इंजन पर देख सकतो हीरो की आपको ब्रैंडिंग देखने को मिल जाती है साइड एस्टेंड कटफ जैसे आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जैसा कि गौवर्मेंट द्वारा कंपल्सरी कर दिया गया था यहां पर इसका सेंटर एस्टेंड भी देख सकते हो तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करें इसकी यहां पर आप विजिट कर सकते हो हीरो के किसी बाइक एसकूर्टी का आप टेश रैव ले सकते हो अगर आभी अपने सीटी के ओनर पाई जानना चाहते हो तो आप उन जो कमेंट बॉक्स अपने सीटी का नाम लिख करके भेज सकते हो ठैंकी दोस्तों वीडियो के लाश तक बने रहने के लिए वीडियो पसंद आई हो हमारी मेनत पसंद आए तो वीडियो को जाए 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 लाइक कीजेगा दोस्तों में सेर कीजेगा और तिलक आटो हब चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा जैहिन जै भारत